सारी परिक्षाय मैंने अपने प्रत्वाइस में किया है और एक और अची बात थी कि मैंने बहुत जादा किसी कोचिंग का या फिर इसका सहारा नहीं दिया मेरी ये लगभग पूरी सेल्फ परेशन रही है पहले प्रियास मैंने इसारे एक्जाम क्वालिफाई किये और मेरा क कोई बैक अप नहीं था मुझे कोई इस बारे में बहुत जादा जानकारी नहीं थी कि कैसे करते हैं अपनी संखर्स अपने चुनोतियों को साज़ा करने का अबसर मिला दोस्तों मैं उत्रप्रदेश के बहुत छोटी से शहर बस्ती से बिलॉंग करती हूँ अपने जीवन की तमाम विवित्ताओं और शुनोतियों को पार करते हुए आज मैं असेस्टर प्रोफेसर के पत्र कारे रहत हूँ मैं अग्सटर प्रोफेसर के पहुशने से पहले में यू पी नर्पहुस्ट पहुशने चैनल किया और उनमें से बहुत से परिक्षाव में मैं अंतिन रूप से भी चैनित हुई लेकिन मैंने उसमें से कोई भी पद जुआईन नहीं किया किसी भी पद को आखरी रूप से नहीं लिया क्योंकि मेरा जो एम था जो लक्ष था वो असिस्टर प्रोफिसर के पद पर ही चैनित होना था और यह यात्रा इतनी आसान भी नहीं थी पहली बाद तो किसी भी प्रतियोगी परिक्षा में बैठना सफल होना भी इतना आसान ही होता है उसके बाद उस पद को पाना और उसको छोड़ देना आपकी सपने उससे बढ़े हैं उससे ज़ादा बड़ा सोचते बहुत को बहुत मुश्क्किल कार है इन सभी पदों को पाने उनको छोड़ने के साथ ही अपने सपने तक पहुशने में जो जो संघर्स मैंने या जो जो चुनौतियों का सामना मैंने किया वो आज मैं आप सबसे साजा कर रही हूँ मेरी जो असिसरी प्रोफेसर बननी के जो यात्रा जो सुरू हुई वो बहुत पहले से डिसाइडर जाता है लेकिन मेरे संग ऐसा कुछ नहीं था मैंने पोस्ट्राइट के बाद से ही सोचा कि मुझे असिसरी प्रोफेसर बनना है कि उसके पहले मुझे कोई नौलेज नहीं था मैं अपनी घर में पहली ऐसी लड़की हूँ या कैसे पहली ऐसे अवेक्टिट हूँ जिन्हों ने डॉक्ट्राइट किया जिन्हों नेट जियारफ को अलिग पाई किया टो मेरे पास कोई आसा बेकड्राउन भी नहीं था ना भार मैं छुकि मै खुद बहुत इंट्रेसर नहीं थी तो मिझे बहुत ज्यादा को नहीं था तो मेरे सामने एक और भी चुना थी कि मैंने सोचते लिया साथ ही दोस्तों से किसे सुनती थी तो मैंने सोचने मिजे अपना संपर्ग बनाने में एक पढ़ने में तो उसमें ही हमें टाइम लग जाता था तो ऐसे करते करते हमने कई कई जगह से सिक्षा हासिल की करने में नई चीज़ों को फेस करने में बहुत ज़्यादा परिशानी नहीं हुई इसके साथ ही जो समस्या होती है जो हिंदुस्तानी भारती सभिता की समस्या है कि लड़कियों को सेटल होने का जो और तरीका होता है वो ये भी होता है कि उम्र हो गई है वे इनको विवाह मेरा रास्ता बहुत ज्यादा वीजन कोई क्लियर नहीं था कि मुझे आगे चाहिए करना है तो माता-पिता के दिमाग में यह भी चल रहा था कि हां पर पोस्ट रिजशन हो गया है और इनकी शादी विवा भी देखनी चाहिए ऐसा भी दिमाग में चल रहा था बट सटेन है एक यही विकल्प था यह घरवालों की ऐसा मजबूरी नहीं है यह हमारी हिंदुस्तानी सब बता की ही देन है कि लड़की पोस्ट वेशन तो आज बहुत बड़ी बात है लेकिन अगर पोस्ट वेशन पर पहुच जाती है तो कहीने के उसके विवाह के लिए लोग चिंत शादी विया नहीं करना है मुझे अपना करियर बढ़ाना है सुरु में मादापिता को करनें के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम होई सुरुवात में मुझे 6-6 मेने का ही टाइम दिया गया कि ठीक है पिर तुम 6 मेना देख लो आगे तियारी करके देख लो कि कुछ वीजन क अपना कि मैं पहले से तयारी करके रख्यूं कोई प्लान बना कर रखाओ और मुझे बस फाइलाइस करना है तो उन समय मैंने पहले बार नेट और जारफ का एक्जाम दिया तो नेट मैंने टच विट मैंने नेट और जारफ दोनों क्लियर किया और इसमें मुझे इंटर्व अब पूरी तरीके से प्लान रही कि कोई प्रेशा रहा नहीं था कि अब इसको कुछ वर भी सोचना है इन फट पहली बार मैंने जॉब पाई मुझे पीज़ी जॉब मिली तो यह जॉब का यह कहना कहना था कि पहली जॉब इसको ले लो इसके साथ तयारी करो लेकिन कहीं पाउंगी तो इस नौकरी मुझे बहुत दूर मिली थी और मैंने जितना लोगों से सुना पड़ा कि साथ तयारी में ना कर पाऊंगी तो मैंने फानली डीसीज़ी था कि मुझे यह जॉब छोड़ देनी है यह भी मुश्किल था क्योंकि जॉब मिलना ही बड़ा मुश्कि वो जौब छोड़ ली उसके बाद फिर मैं अपनी त्यारी सुरू कर मैंने सुरू की अशिस्टन प्रोफेसर के लिए इसी की पीछ में मैंने पीजीटी डिएससबी की परिक्षा भी क्वालिफाई किया अशिस्टन प्रोफेसर के पद की बात करें तो मैंने हमाचल अशिस्टन प्रोफेसर के पद मिल जोगा था इन सबसे जो में जो बड़ी और अच्छी बात यह थी कि यह सारी परिक्षा है मैंने अपने प्रथम प्रयास में ही किया है और एक और अच्छी बात थी कि मैंने बहुत जादा किसी कोचिंग का या फिर इसका सहारा नहीं दि है तो मेरा बस मैं आपसी इस अबर इबाती यह भी साजह कर रही हूं कि बहुत से लोग मुझे अभी कूछते हैं कि कैसे होगा मुझे कुस पता भी नहीं है मुझे स्लैबस नहीं पता है मुझे चीजे नहीं पता है और टाइम लगेगा तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको तो आप नहीं कर सकते हैं आप बहुत टॉपर नहीं है तो भी आप मैं एवरेज स्टुडेंट रही मैं भी बहुत ज्यादा वेल अच्छे नंबर नहीं रहे हैं मेरे मैं फर्स डिविजन की इर्दिगिर ही रही हूं लगबग तो ऐसा कुछ नहीं है अपने आपको बिल्कु लोगों से कॉम्पीट करना है आप अपनी पढ़ाई अपनी त्यारी और अपना हंडेट परसंट दीजिए जोटी एक्जाम आप कौलिफाई कर रहे हैं उसको एक्जाम की पूरी की पूरी रूप रेखाद आप फुद त्यार करिए किसी और को फॉलो करने से अच्छा है आप फुद को फॉलो करिए अपनी पॉजिटिविटी देखिए अपना प्लेस पॉइंट आपकी जो शक्ती है उसको आप ध्यान दीजिए और उसके अकॉर्डिंग आप अपनी त्यारी सुरू कर दीजिए 100 परसंट आपको ही दीना है मेरे परिक्षा में मेरे जीवन मैंन आपको अपनी त्यारी के बारे में अपनी त्यारी के बारे में खुद स्वैम पता है सबसे पहले ज़रूरी है कि आप एक एक एक्जाम को टार्गेट करिए और पूरा टाइम उसको दीजिए बहुत से लोग के संग ये भी समस्य होती है कि किसी की घर की लाइफ नहीं से चल रहे है किसी दूसरी लाइफ नहीं सही चल रहे है तो मेरे ये भी सजेशन है कि आप अपनी परसनल लाइफ को और एक्जाम अपनी कॉम्प्रेट्री लाव इसको बिल्कुल भी मिक्स ना करें दोनों अलग लग चीजे हैं जब आप पढ़ने बैठें तो आप बाकी सारी चीजे भूल जाएं कि क्या परिशाने क्या नहीं परसाने क्योंकि आपने जो चयन किया है आपने जो अपना टार्गेट एक बार रखा है आपको अगर वो ट तो आपके बाकी सारी परिशानिया जो आपके जीवन की परिशानिया है वो भी सॉल्व होने लगेंगी लेकिन आप अन्य परिशानियों में जा करके अगर अपने अपना टार्गेट अपना ऑक्सीजन मैं हमें से अपने पढ़ाई अपने करियर को ऑक्सीजन ही कहती रहे ह इसके बिला जीना संभाव नहीं होगा जब आप इतना सोच लेंगे और 24 घंटा आपके दिमाग में यही रहेगा कि आपने बस करना है तो आपके लिए ये लक्षी भी मुश्किल नहीं है और कोई भी लक्षी मुश्किल नहीं है मुझे लगता है अगर मैंने अपने साथ के लोगों को भी देखा है बहुत से लोग कि वह तमाम तरह के अलग अलग फील्ड की फॉर्म भरते हैं तो सबसे पहले जरूरी है मेरा एक्स्पिरिंस भी है कि आपने एक टार्गे लिया है तो उस पे आप 100 परचन दीजी आप उसमें अगर निकाल लेते हो कोई अच्छा पद आपने निकाल लिया उसके साथ अगर आगे तियार कर लेते हो एक बैक अप के रूप में भी तो आप आगे बढ़ते रहिए लेकिन एक टार्गे आपको होना चाहिए संकल्प के साथ विकल्फ नहीं होता मैं इमानती हुमेशा कि आपने एक चीज सोच लिया है तो उसको टार्गेटेट फुल टार्गेट करियारी कभी रुपती नहीं है आप हमें से तारी करते रही है मैं तेरी करने के बाद भी आज भी मैं चुकि मैं गल्ल्स कॉलेज में पढ़ा रही हूं तो वहां की लड़कें की समश्या है मैं देखती रहती हूं कि क्या है क्या नहीं है मैंने भी कॉलेज में भी मैं नहीं पढ़ा रही हूं इसके साथ ही मैं अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर भी प्रयास कर रही हूं कि जितने लोगों की मैं हल्प कर सकू करूं इसी संदर मैंने भी अपना एक चैनल निकाला है कि हिंदी नारी नाम से कि मैं वहां पर भी लोगों की समस्या या फिर भढ़ाई से ज़रू रिलेटे जो भी प्रयास है तो उसी क्रम में मोटिवेशन फैक्टरी भी मैं बहुत दन्यवादे रही हूं कि आप भी लोगों को ल देखने से लोगों को ट्रेडा मिलती होगी तो मोटिवेशन फैक्टरी को भी बहुत बहुत आभार कि आप एक बहुत अच्छा कारे कर रहे हैं शुक्रिया